हेलो गाइस, हमारे मन में जो है कुछ क्वेश्चंस रहते हैं कि SSC GD की तैयारी कहाँ से करें, फॉर्म कब तक आएंगे और वैकेंसी जो है कितनी आ सकती है, कहाँ से पढ़ना है, बुक्स कौन सी लेनी है, मॉक टेस्ट कहाँ लगाना है, यूट्यूब पे प्रैक्टिस सेशन जो है वो कहाँ करें कि अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाए। तो हम लोग जो है सबसे पहले जो है SSC GD के बारे में बात करें तो SSC GD के थ्रू से जो है हम लोग कई कई पोस्ट को जो है फिल करता करता है सरकार। जैसे कि आपका हो गया CISF हो गया, CISF हो गया और BSF हो गया, BSF हो गया और भी मतलब जितने भी हैं, ITBP हो गया, ITBP हो गया और और भी मतलब बहुत सारे पोस्ट हैं जैसे CRPF हो गया। तो इतने कई कई सारे मतलब वो पोस्ट को फिल करता है। तो हमें जो है इस इसके रिगार्डिंग जो है हमें जो है इसकी प्रिपरेशन करनी पड़ती है। तो जैसे कि फॉर्म, तो 2025 का 2025 का जो फॉर्म वो कब तक आएगा? 2025 के लिए फॉर्म जो है वो 27 अगस्त 27 अगस्त 2024 में आएगा। ठीक है, 27 अगस्त 2024 में जो है इसका फॉर्म आएगा। और इसकी वैकेंसी कितनी होने की चांसेस है, तो बताया गया है कि चालीस हज़ार प्लस जो है इसकी वैकेंसी हो सकती है। ठीक है, और कहाँ से पढ़ना है तो मैं बता देता हूँ कि आपको पढ़ना कहाँ से है। तो पढ़ाई जो है आप जो है RWA यानी रोज़गार विद अंकित यूट्यूब चैनल से कर सकते हैं। अच्छी करवाती है तैयारी और प्रैक्टिस सेशन भी उसमें करवाती है ये, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हो। बुक्स कौन सी लेनी है? बुक्स जो है आपको लेनी है RW की, RWA यानी रोज़गार विद अंकित की बुक्स लेनी है, जो कि आपको टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ में पड़ेगा। जो है टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ में आपको जो है बुक अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, RWA की कहाँ से लेनी है? इसके एप्लीकेशन से जाके लेनी है। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट आप RW का भी लगा सकते हो, रोज़गार विद अंकित का भी लगा सकते हो, या आप टेस्ट बुक का भी लगा सकते हो। तो आप टेस्ट बुक का भी लगा सकते हो। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि मतलब कहाँ पे लगाना है। और अब सबसे बड़ी बात है कि इसका प्रैक्टिस कहाँ से करें। अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो RWA वाले जो है इसका प्रैक्टिस करवाते हैं, बहुत बढ़िया से टॉपिक वाइज करवाते हैं। ठीक है, अब सबसे बड़ी बात रही कि <clears throat> इतना तो हमें चलो मालूम चला गया, चल पड़ा कि चलो भाई हाँ मतलब ऐसी तैयारी करनी है और यहाँ से करनी है। और एग्ज़ाम जो है कब तक होंगे, और जो इसके एग्ज़ाम्स हैं, और जो इसके एग्ज़ाम्स हैं वो जनवरी में हो जाएंगे, जनवरी 2025 में इसके एग्ज़ाम्स हो जाएंगे। और तो और जो है सबसे बड़ी बात है कि हमें जो है इसमें जैसे कि SSC GD की हम लोग प्रॉपर वे में बात करते हैं। ठीक है, SSC GD तो इसमें जो है चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं हमें। तो पहला जो है हमें पूछा जाता है मैथ्स, दूसरा पूछा जाता है आपका रीजनिंग, रीजनिंग और तीसरा चौ तीसरा जो पूछा जाता है हमें वो हिंदी या इंग्लिश, इसमें ऑप्शन होता है कि दोनों में से एक चुन सकते हो। और चौथा जो है उसमें होता है जीएस जीके, ठीक है। तो प्रत्येक जो है वो 20 नंबर के होते हैं, ये 20 नंबर के होते हैं, 20 क्वेश्चन 20 नंबर, 20 क्वेश्चन 20 नंबर, 20 क्वेश्चन 20 नंबर, यानी टोटल कितने हो गए हमारे, 80 हो गए, 80 हो गए। और जो है प्रत्येक जो है 40 मार्क्स के होते हैं, कितने, 40 मार्क्स के होते हैं। 20 क्वेश्चन होते हैं 40 मार्क्स के, 20 क्वेश्चन होते हैं 40 मार्क्स के, और ये भी होंगे आपके 40 मार्क्स के। तो टोटल जो है 160 मार्क्स के जो है हमारा प्रिपरेशन होता है, ठीक है। तो इसकी तैयारी कहाँ से करें, मैंने आपको ये कंप्लीट डिटेल दे दिया है, आप जो है अच्छे से इसकी तैयारी कर सकते हो। और इसकी वैकेंसी कब आने वाली, कितनी आएगी, वो मैंने सारी डिटेल में बता दी है। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you so much.